कोरोना और बदलते मौसम से होने वाले इंफेक्शन से बचने के लिए हमारी इम्म्यूनिटी का स्ट्रॉंग होना काफी जरूरी है एक स्ट्रॉंग इम्म्यूनिटी हमें हेल्दी रखने के साथ साथ हमें कई बीमारियों और इंफेक्शन से भी बचाती है हेलो फ्रेंड्स बेलकम बेक तू माई चैनल रिम जिम फिटनेस जोन और आज की वीडियो में हम बात करेंगे मसालों के बारे में जो हमारी इम्मुनिटी को स्ट्रॉंग बनाने में काफी सहायक हो सकते हैं और कुछ टिप्स भी हमें अपनी लाइफ में इंक्रूड करने चाहिए जिससे के हमारी इम्मुनिटी इंप्रॉफ होगी और हमारा इम्मुन सिस्टम स्ट्रॉंग होगा तो यदे आपने अवी तक मेरे चैनल को सबिस्क्राइब नहीं किया है फ्रेंग्स तो प्लीज सबिस्क्राइब कर लें चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं इम्मुनिटी बढ़ाने के लिए उपाय हमें अपनी इम्मुनिटी को इंक्रीज करने के लिए अपनी लाइफ स्टाइल में कुछ चेंजिस करने चाहिए जैसे के हमें बीडी और सिग्रेट से दूर रहना चाहिए और परयाप्त नीन लेनी चाहिए क्योंकि कम नीन लेने से कॉर्टिसोल नामक हार्मून का लेवल बढ़ जाता है और यह हार्मून हमारे स्ट्रेस को बढ़ाने के साथ सार हमारी इम्मुनिटी को भी कम जोर बनाता है इसलिए अपनी immunity को बढ़ाने के लिए कम से कम friends आठ घंटे की नेंद जरूर लें और अपने blood pressure को भी सामाने बनाई रखें तनाव और चिंता से पिलकुल दूर रहें क्योंकि जादा तनाव कर लेने से हमारी immunity पर असर पढ़ता है इसलिए तनाव से तूर रहकर खुश रहने की कोसिस करें अपनी diet में खूब सारे ताजे फल्व सबजियों को सामिल करें धेर सारा पानी पीएं क्योंकि जादा पानी पीने से हमारे सरीर से harmful toxins बाहर निकलते हैं जिससे के हमारी immunity increase होती है इसलिए आठ से तस क्लास पानी दिन में जरूर पीएं जिससे के आपका immune system strong होगा अपने बजन को ना बढ़ने दें यानि की अपने बजन को संतुलित रखें नियमित रूप से अपनी जिकिसिकिया जाँच जरूर करवाएं और कवीवी अपना सुभे का नास्ता skip ना करें क्योंकि रोग प्रतरोदक छमता बढ़ानी में metabolism काफी सहायक होता है जो हमारे सुभे के नास्ते से अच्छा work करता है क्योंकि अच्छा metabolism से ही हमारी immunity भी अच्छी होती है इसलिए फ्रेंड्स कवी भी सुभे का नास्ता skip ना करें क्योंकि सुभे के नास्ते से ही हमें दिनवर की energy मिलती है next step है हाथ दोना खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद अपने हाथ जरूर दूएं और कोरोना टाइम में हाथ दोने की importance तो आप सभी जानते हैं इसलिए अपने हाथ बारवार सावन से जरूर दूएं जिससे के आप मौसम के कारण होने वाले infection और बीमारियों से पच सकते हैं अपनी immunity बढ़ाने के लिए सुभे की दूप भी जरूर ले क्योंकि सुभे की धूप रोग प्रतरोदक चंता बढ़ाने में काफी सहायक होती है और धूप लेने से हमारे अंदर की vitamin D की कमी भी पूरी होती है नेक्स टेप है व्यायाम करना फ्रेंड्स immunity को बढ़ाने के लिए daily व्यायाम जरूर करें क्योंकि व्यायाम करने से हमारे सरीर में enzymes और ऐसे hormones निकलते हैं जो हमारी रोग प्रतरोदक चंता को बढ़ाकर coronavirus और viral से बचाप करते हैं अब कुछ मसाले जो हमारी immunity को बढ़ाते हैं सबसे पहला है long long में friends antibacterial और anti-inflammatory antioxidant good पाए जाते हैं long हमारी immunity को बढ़ाकर हमें infection और सर्दी जुकाम से बचाती है long में antifungal वो antiseptic good वी होते हैं इसलिए long को अपनी diet में जरूर सामिल करें दूसरा है healthy healthy में friends, vitamin C, fiber और flavonoids पाया जाता है healthy में काफी सारे antioxidants और anti-inflammatory good वी होते हैं जो हमारे immune system को boost करते हैं अपनी immunity बढ़ाने के लिए आप अपनी diet में हल्दी के दूद का भी प्रियोग कर सकते हैं इसमें कद्दूबस की हुई कच्ची हल्दी को दूद के साथ ओवालते हैं next है काली मिर्च immune system को मजबूत करने के लिए guys इसकाली मिर्च का प्रियोग करना भी हमारे लिए काफी फायदेमंध होता है क्योंकि इसमें काफी antioxidants की मात्रा होती है जो हमारी immunity को बढ़ाती है फिर है अद्रक अद्रक में antioxidant वो anti-inflammatory good पाये जाते हैं जो हमारी immunity बढ़ाने का काम करते हैं अपने immune system को strong बनाने के लिए आप अपने दिन की शुरुवात अद्रक की चाय से कर सकते हैं next मसाला है immunity बढ़ाने के लिए इलाइची का 7B काफी फायदेमंध होता है अगर आप इलाइची को हलका roast करके सहत के साथ खाएं तो इससे आपका immune system strong होता है next है मैथी immunity बढ़ाने के लिए आप मैथी का प्रियोग भी कर सकते हैं मैथी भी हमारे immune system को strong करती है तो ये थी मेरी आजकी वीडियो फ्रेंड्स आप इन changes को करके और मसालों को अपना कर अपनी immunity को बढ़ा सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना जिससे की आने वाली वीडियो की नॉटिफियो फ्रेंड्स